नमस्कार, आप ओपन विंडो देख रहे हैं और मेरा नाम मंजीत गौतम है। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे क्यों भारतीय जनता पार्टी के विधायक जो जींद से विधायक हैं डॉक्टर कृष्ण मिड्ढा, उन्होंने किसानों से माफ़ी मांगी है। पूरा क्या मामला था, क्या प्रकरण था, चार पाँच दिन में क्या क्या घटनाएँ हुई, वो सारी ही बातें हम इस वीडियो में आपसे शेयर करेंगे। जींद के दौरे पर आए सीएम मनोहर लाल का विरोध करने के लिए खटकड़ टोल प्लाजा से पीडब्ल्यू रेस्ट हाउस पर के बाहर जब किसान पहुँचे तो उन्होंने वहाँ धरना प्रदर्शन किया और डीसी को सीएम कार्यक्रम की सूचना न देने के लिए, गुमराह करने के लिए डीसी के ऊपर उन्होंने आरोप लगाए। बाद में किसान ट्रैक्टर ट्रॉलियों में भरकर जींद के विधायक डॉक्टर कृष्ण मिड्ढा के आवास पर पहुँच गए। इससे पहले यहाँ किसानों द्वारा बैरिकेड्स हटाने पर पुलिस के साथ धक्का मुक्की हुई। बाद में किसान विधायक के आवास के सामने इकट्ठा हो गए और नारेबाजी करने लगे। इसी दौरान विधायक आवास के साथ लगती छत पर एक लगभग 12 साल का बच्चा हाथ में बंदूक लिए दिखाई दिया। तो किसानों ने आरोप लगाए कि विधायक के परिवार के सदस्य किसानों को बंदूक दिखाकर डरा रहे हैं। इस पर किसानों ने हंगामा खड़ा कर दिया तो पुलिस ने एक बच्चे को बंदूक के साथ वहाँ पर काबू कर लिया। लेकिन बाद में एडीसी समेत कई अधिकारी मौके पर पहुँचे और किसानों को जाँच कर कार्रवाई का आश्वासन दिया गया और बताया गया कि ये जो ये बच्चा था एयरगन लिए हुए था। इस पर प्रदर्शन कर रहे किसानों व मजदूर संगठन नेताओं ने पुलिस को लिखित शिकायत देकर कानूनी कार्रवाई की मांग की है। शिकायतकर्ताओं में भारतीय किसान यूनियन के जो डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट है आज़ाद पालवा थे और किसान अमरजीत सिंह, अनीस, वीरेंद्र आदि लोगों ने विधायक पर आरोप लगाया कि बंदूक दिखाने वालों में भाजपा विधायक डॉक्टर मिड्ढा का बेटा और एक भतीजा शामिल है। किसानों ने कहा कि विधायक को ज्ञापन देने आए थे, लेकिन उनके परिवार के सदस्यों ने किसानों और मजदूरों को डराने की नीयत से बंदूक दिखाई और गोली मारने की धमकी दी। आज़ाद पालवा ने कहा कि किसानों ने मामले में कार्रवाई के लिए पुलिस को पुलिस प्रशासन को तीन मई का अल्टीमेटम दिया। अगर कार्रवाई नहीं हुई तो उसके बाद खटकड़ टोल पर सर्वजातीय महापंचायत बुलाकर आगामी निर्णय लिया जाएगा। तो अगले दिन क्या होता है वो देखिए। किसानों द्वारा परिवार पर बंदूक दिखाने का आरोप लगाए जाने पर जींद विधायक डॉक्टर कृष्ण कुमार मिड्ढा ने सफाई दी। शुक्रवार को उन्होंने अपने आवास पर एक प्रेस वार्ता आयोजित की और उसमें उन्होंने कहा कि किसानों की आड़ में कुछ शरारती तत्व उनके परिवार को बदनाम करने की कोशिश कर रहे हैं। अगर उनके परिवार का या उनका बेटा कोई भी सदस्य घटना में संलिप्त मिलता है तो जो तीन मई को महापंचायत होगी उसमें पंच मिड्ढा को जो सजा देंगे उसके लिए वो तैयार हैं। अगर ऐसा नहीं हुआ तो उन किसानों को सजा दी जाए जो उनके परिवार को बदनाम करना चाहते हैं, उन लोगों को सजा दी जाए। उन्होंने स्पष्ट कह दिया कि अगर महापंचायत ऐसा नहीं करती तो मजबूरी में वो ऐसे लोगों के खिलाफ कोर्ट का दरवाजा खटखटाएँगे। विधायक ने कहा कि मुख्यमंत्री मनोहर लाल अस्पताल में चिकित्सा सुविधाओं का जायजा लेने आए थे। उनके जाने के बाद कुछ किसान संगठनों ने उनके निवास पर धरना प्रदर्शन किया और इसमें कुछ लोगों ने साजिश रचकर उनको बदनाम करने की कोशिश की।
वो और उनका परिवार शुरू से ही अन्नदाताओं किसानों के साथ रहा है, ऐसा मिड्ढा साहब ने कहा। उन्होंने कहा कि जब उनके पिताजी स्वर्गीय डॉक्टर हरिचंद मिड्ढा डॉक्टरी करते थे, तब से ही वो किसानों के साथ गहरा लगाव रखते थे। और जिस वक्त किसान आवास पर प्रदर्शन कर रहे थे, उस वक्त पड़ोस का कोई एक नाबालिग लड़का, छोटा बच्चा छत की घर की छत पर एयर गन लेकर बंदरों को भगाने के लिए गया था, जो अक्सर बंदरों को भगाने के लिए उस एयर गन का प्रयोग करता है। लेकिन कुछ लोगों ने, ऐसा मिड्ढा साहब कहते हैं, उनको बदनाम करने के लिए उनके बेटे और भतीजे का नाम लिया और वो दोनों किसानों को कहा कि वो दोनों किसानों को बंदूक दिखा रहे थे। विधायक ने कहा कि किसानों की होने वाली महापंचायत में पहुंचने वाले किसानों से विनती करना चाहता हूं कि जिन लोगों ने मुझे बदनाम करने के लिए ये प्रोपेगेंडा रचा है, उनके खिलाफ कार्रवाई करनी चाहिए। विधायक के साथ उनका बेटा भी इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में मौजूद रहा। अब जानिए आगे की कहानी और अंतिम जो महापंचायत में बातें हुई, क्या आगे सामने निकल कर आया, क्या मिड्ढा ने कहा, क्या किसानों ने कहा। किसानों द्वारा विधायक आवास के घेराव के दौरान नाबालिग लड़के द्वारा बंदूक दिखाने के बाद प्रेस वार्ता कर विधायक द्वारा शिकायतकर्ता किसान नेताओं को शरारती तत्व कहने के मामले में सोमवार को शुगर मिल में पंचायत का आयोजन किया गया। विभिन्न खापों और खटखड़ टोल धरने की कोर कमेटी के सदस्यों की पंचायत में विधायक डॉक्टर कृष्ण मिड्ढा भी अपना पक्ष रखने के लिए पहुंचे। इस दौरान दोनों पक्षों में की ओर से एक दूसरे पर आरोप प्रत्यारोप लगाए गए और किसान नेताओं को शरारती तत्व कहने पर विधायक को घेरा गया। इस पर विधायक ने भरी पंचायत में माफी मांगी और अपना पिंड छुटाया। बाद में विधायक ने पत्रकारों को बताया कि किसानों के बीच में जो किसानों के बीच जो मन में था वो दूर हो गया। पंचायत सौहार्दपूर्ण माहौल में संपन्न हुई। और तो खेड़ा खाप प्रधान सतबीर पहलवान ने कहा कि विधायक ने माफी मांगी तो पंचायत ने उनको माफ कर दिया है। अब विधायक और किसानों के बीच किसी तरह का कोई भी विवाद नहीं है और ये विवाद पूरी तरह से ख़त्म हो गया है।